हाई फ्रेंड्स चलिए आज हम एश गौर्ड या फिर इसको हम पेठा भी बोलते हैं हिंदी में या फिर इसको विंटर मेलन भी बोला जा सकता हैं इसका राइता बनाएंगे फ्रेंट्स एशगॉर्ड होता है या पीठा होता है ये बहुत हेल्डी होता है इसमें बहुत ही लो कैलरी होती है और हाई फाइबर होता है हाई वाटर कंटेंट होता है जो की वेट को रिड्यूस करने में आपको बहुत फाइदा करता है ये काब में लो होता है अलसर जो होत जितना एश्गॉड ले लिया था यह राइता तीन से चार जनों के लिए इनफ हो जाता है इसका मैं छिलका निकाल दूँगी जो पीछे का हरा वाला छिलका है इसे आपको निकाल देना है और इसके बीज भी हम यूज नहीं करेंगे हम इसका जो मिडल वाला पार्ट है वही तो इस तरीके से चीलके इसके जो बीज है वह भी आप निकाल दें है फ्रिन्ड's ऐश्गॉड जो होता है उसका आप जूस बना के भी पी सकते हैं पेथे का जूस इसके साथ आप जैसे बीच रुड डाल दे गाजर डाल दें आप फिर लॉकी डाल दें और इसका जूस बन चोटे बड़े कैसे भी ग्रेट कर सकते हैं मैंने यह मीडियम साइज का इसको ग्रेट किया है अब यह यहां पर मैंने ग्रेट कर दिया है इसे हम थोड़ा सा हलका सा सौटे करेंगे ताकि इसका जो रॉट टेस्ट है वो चला जाए तो पैन रग दिया था मैंने यह गरम और मैं सौटे करूंगी इसे हमें 2-3 मिनिट तक सौटे करना है जिससे कि इसका रौ टेस्ट है वो चला जाएगा और यह में खाने में रायते के अंदर बहुत ही टेस्टी लगेगा इस तरीके सी रायते में डाल के आप इसे खा सकते है इसका रायता यकीन मानिए बहुत टेस्ट बढ़ेटी लगता है आप एक बार यह रेसेपी ज़रू ट्राय किजेगा अब यहां पे यह मैंने फ्रेश दही ले लिया है यहां पर हमें दही जो है वो फ्रेश यूज़ करने का है क्योंकि आप रायता जो हुटा है वो हमेशा फ्रेश दही का ही अच्छा लगता है अब इसे हम विसक करझे और थोड़ी सी बारिक कटी हुई नवक दाल दाल देंगे और इसे फिर से एक बार मिक्स करदेंगे यहां पर मैंने येzem पेन्ट्स होते हैं तब हम इसे इसमें एड़ करेंगे इसको इस तरीके से हाथों से फैला कर खुला खुला करकर एड़ करें नहीं तो ये लंप सो जाएंगे आप एक साथ एड़ करेंगे तो इस तरीके से हाथों से खुला खुला करके एड़ करेंगे तो इसके लच्छे जो है वो बने रहेंग अब हम इसे mix कर देंगे, अच्छे से हमें इसे mix करना है, और अब हम इसका तड़का बनाएंगे, तो उसके लिए तड़का पैन में मैंने olive oil डाल दिया, एक तीस्पून, आप regular cooking oil भी डाल सकते हैं, और यहां पे थोड़ा सा जीरा और उड़त की डाल डाल दिया, एक एक मचके जितनी, और इसे हम तड़कने देंगे, उड़त दाल को तड़कने में थोड़ा time लगता है, उड़त दाल थोड़ी सी brown हो जाए, तब तक हमें से चलाना है, थोड़ी हरी मिर्च, थोड़ा बारिक चॉप किया हुआ, मैंने यहां पे कड़ी पत्ता डाल दिया है, मैं अब यहां पे हम सर्विंग बोल में सर्व कर देंगे रायता, और उपर से तड़का और हरी मिर्च और थोड़ा मूनफली डालकी से गार्नेश करेंगे, फ्रेंड्स यह रायता, आप पूरी पराथा रोटी सबके साथ एंजॉय कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स अगर आपको मे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिले, अगर आप यह रेसिपी ट्राइ करते हैं, तो मुझे यूट्यूब में, फेस्बुक पे या इंस्टाग्राम पर कमेंट करके बताएं, आपको यह रेसिपी कैसी लगी, मिलती हूं कुछ हेल्दी न्यू पीस के साथ, थैंक यू, टेक कैर, गुडबाए